Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और अभी हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं और सब्जेक्ट का हिस्ट्री, जियोग्राफी और जो आपका uttarakhand है उससे रिलेटेड वीडियोस और डेमोज हम अपलोड कर चुके हैं। अब ये है आपका पॉलिटी। पॉलिटी हम किस तरह से करेंगे उस चीज़ के बारे में बात कर लेते हैं। पिछले वीडियो में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ ये सारी चीज़ें कि आपको कुछ चीज़ें ट्रिक्स का ट्रिक्स से करनी है, कुछ चीज़ें आपको याद करनी है, रटनी है, कुछ चीज़ें समझनी है, कुछ चीज़ें आपको पिक्चराइजेशन मेथड से करनी है। अब इसमें आता है कि जो पिक्चराइजेशन मेथड है वो हम जो हमारा पॉलिटी है उसे किस तरह से यूज़ करें। तो अब यहाँ पर देखिए आपको पिक्चराइजेशन चीज़ें मैं बताता हूँ, ठीक है। तीनों चीज़ें आप लोगों को दूंगा। जैसे यहाँ पर आपके पास में एक फार्मूला है सरल। सरल से आप लोगों को याद हो जाएगा कि जो आर्टिकल है, पहले ये देख लेते हैं कि आर्टिकल जो हमारा जो बेसिक स्ट्रक्चर था उसमें जब बना था हमारा कॉन्स्टिट्यूशन तो उसमें 395 थे, 22 उसमें पार्ट थे और 8 उसमें शेड्यूल्स थे। 470 आर्टिकल्स अब हो चुके हैं, 25 उसके पार्ट्स हैं और अब जो शेड्यूल हैं वो 12 शेड्यूल हैं। 104 जो टोटल जो अमेंडमेंट्स हैं, जो संशोधन है वो हो चुके हैं। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को सारी चीज़ें बताने जा रहा हूँ कि किस तरह से आपको ये ट्रिक्स करनी है, कहाँ पे रटना है, कहाँ पे समझना है, कहाँ पे पिक्चराइजेशन मेथड यूज करना है, लॉ ऑफ एसोसिएशन कहाँ यूज करना है, कार्ड्स हम किस तरह से यूज़ करने वाले हैं। कि जो हमारे पास पूरे कार्ड्स होते हैं इस तरह से आप बना के रख सकते हैं। बहुत सारे मैं यूजुअली जो कार्ड्स हैं आप लोग इस तरह से आ, कार्ड्स अपने पास बना के रख सकते हैं, क्योंकि जब आप प्रैक्टिस कर रहे होते हैं तो बहुत अच्छे से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं कार्ड्स के साथ में। तो इनसे आपके अगर 2000 3000 क्वेश्चन हो जाते हैं इजीली तो बहुत हेल्प करते हैं आपकी। तो चलिए अब देखते हैं यहाँ पर। तो पहली चीज़ मैंने कहा कि आपको ट्रिक, तो ट्रिक से आपको याद करना है कि जैसे हमने ये याद कर लिया 79, 80 और 81, इसके लिए जो ट्रिक है वो है आपकी सरल। और सरल से आप क्या कर सकते हैं, संसद, राज्यसभा और लोकसभा, ठीक है। तो और यहाँ पर जैसे धन विधेयक है तो धन से आप क्या करेंगे कि 110 रुपीज़ कहीं पर निकाल कर साइड में रख देंगे, अपने पास कहीं पर रख दीजिए, तो आपको 110 जो है वो याद रहेगा कि ओके ये रिलेटेड टू मनी है हमेशा। अब आ जाते हैं यहाँ पर, मैंने आपको कहा था कि एक जो ट्रिक है या अंडरस्टैंडिंग है या पिक्चराइजेशन मेथड, तो पिक्चराइजेशन मेथड किस तरह से हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। पिक्चराइजेशन मेथड आप इसे बहुत ध्यान से देखेंगे कि अगर आप आंख बंद करके एक बार इसको पिक्चराइज करने की कोशिश करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे देखिए 52 है, 52 आपका है राष्ट्रपति का। और अगर आप स्ट्रक्चर देखेंगे, स्टेट का स्ट्रक्चर देखेंगे तो सबसे पहले आपका राज्यपाल आता है, फिर मुख्य मुख्यमंत्री आता है। ऑलराइट, तो यहाँ राष्ट्रपति आता है, फिर उसके बाद आपका प्रधानमंत्री आता है। तो इस तरह से आप लोग देखेंगे।
ऑलराइट, उपराष्ट्रपति आता है, ठीक है, फिर आपका मंत्रिपरिषद आता है नीचे। तो यहाँ से देखिए 52 है, 52 में आपने 101 ऐड कर लिया तो 153 हो गया आपका यहाँ पर। उसमें आपने 10 ऐड किया है तो 163 में आपको यहाँ पर मुख्यमंत्री मिल जाएगा। इस तरफ को अगर आप आएंगे तो अगर आप 11 ऐड करेंगे 52 में, राष्ट्रपति में कीजिए 11 ऐड, तो आपको क्या करना है, उपराष्ट्रपति आप लोगों को मिल जाएगा इजीली। और उसमें 1, उसके बाद आपका सभापति है, और नीचे अगर आप आते हैं तो 11 आपको यहाँ पर भी ऐड करना है, राइट। यहाँ पर आप प्लस 11 करेंगे तो आपको मंत्रिपरिषद मिल जाएगा, मीन्स जो पीएम से रिलेटेड है, तो ये आपको नीचे मिलता जाएगा। उनकी नियुक्ति 75 में, 76 में महान्यायवादी है। बाकी चीज़ें आप रिलेट यहाँ पे कर सकते हैं, क्योंकि जो राष्ट्रपति से रिलेटेड जितने भी आपके, अब देखिए ये चीज़ें आपने पिक्चराइजेशन से कर ली हैं और ये चीज़ आपने ट्रिक से की है, और यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि ये चीज़ें आपको थोड़ी सी थोड़ी सी रटनी है, आपको समझना है कि ये कहाँ पर। एक और चीज़ होती है कि जब आप कॉन्स्टिट्यूशन करेंगे तो ऑब्जर्वेशन आपको ध्यान रखना है। एक जो कॉमन ऑब्जर्वेशन होता है कि कोई भी अगर आपका, अगर हम बात करें जैसे 40 है और 40 के ठीक अगर हम 80 समथिंग चले गए, राइट, तो या वैसे तो ये सारी चीज़ें अगर आप आर्टिकल 40 या 80 तक चल रहे हैं तो ये आपके रिलेटेड टू, अगर छोटी पोस्ट कोई भी होगी तो उसका, जैसे अगर आप देखेंगे राष्ट्रपति है तो राष्ट्रपति आपका क्या है, फर्स्ट में आ, आ रहा है, पहले आपका राष्ट्रपति आ रहा है, पहले के जो आ, हम कहें अनुच्छेद हैं या आर्टिकल हम कहें तो वो क्या है, पहले आ रहे हैं। और जो छोटे हैं जैसे राष्ट्रपति से छोटा राज्यपाल होता है तो राज्यपाल 153 में जाके आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये एक ऑब्जर्वेशन है कि जो छोटी पोस्ट होगी वो आपके बड़े आर्टिकल या नंबर जो बड़ा होगा वो वहाँ जाके आपको मिलता है। तो ये आपका ऑब्जर्वेशन है। तो इस तरह से आप लोग इसे टोटल देख सकते हैं कि राष्ट्रपति से रिलेटेड ही अध्यादेश होता है, जो अध्यादेश आता है वो राष्ट्रपति लेकर आता है, और जो सुप्रीम कोर्ट है उससे परामर्श के लिए 143 है आपका, 123 आपका अध्यादेश के लिए है। संयुक्त बैठक, संयुक्त बैठक के लिए आपको याद रखना है कि 108, राइट, 108 आप लोगों को ये याद रखना है। अब इसको अगर आपको ध्यान रखना है कि जैसे बैठक तो बैठक 8, बैठक, ओके, तो हमें थोड़ा सा साउंड आता है 8 के जैसा, ऑलराइट, तो बैठक, ओके, 8, तो इस तरह से आपको ये याद रखना है। इस तरह से मैंने इसे याद किया है। अब देखते हैं कुछ कुछ जो इम्पोर्टेंट है, जो यूजुअली पूछे जाते हैं, उनको देख लेते हैं जो टोटल हैं आपके पास में, ऑलराइट। तो ये आपके टोटल आपके अनुच्छेद हैं, जो आर्टिकल्स हैं, वो इस तरह से आपके पास होंगे। अब इसमें एक थोड़ा शॉर्टकट बता देता हूँ आप लोगों को, ये बहुत डिटेल में ये वीडियो बाद में मैं बनाऊंगा, लेकिन आप देख सकते हैं कि एक ऑब्जर्वेशन जो मैंने आप लोगों को अभी बताया था कि 124, 124 में क्या है आपका, देखिए सुप्रीम कोर्ट है और हाई कोर्ट है टू वन फोर में। ध्यान दीजिए one two four, two one four. तो अगर आप वन को आगे कर देते हैं, यहाँ पर ले आते हैं, तो आपका हाई कोर्ट बन जाएगा। तो इस तरह से हम बहुत शॉर्टकट तरीके से कुछ समझेंगे चीज़ों को। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे आपातकाल अगर हम देखें तीनों, तो यहाँ पर आप लोगों को दिखेंगे कि 352 है, 356 है, 360 है। तो ये सारी चीज़ें मैं ग्रुप में आप लोगों को पूरा समझाऊंगा कि किस तरह से आप लोगों को इसे याद रखना है और किस तरह से आप लोगों को ये सारी चीज़ें याद हो भी जाएंगी, क्योंकि शॉर्टकट ट्रिक है। जैसे मैंने कहा कि आपको जो स्टडी करनी है उसमें सारी चीज़ें इन्वॉल्व करके चलिए। आप हंड्रेड परसेंट ट्रिक से याद नहीं कर सकते, हंड्रेड परसेंट चीज़ें रट नहीं सकते, हंड्रेड परसेंट आप पिक्चराइजेशन से नहीं कर सकते। तो ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताया है, इन्हीं चीज़ों को मैं अप्लाई करूँगा और स्टडी करने के साथ में आपको उसे रिटेंशन बना के चलना है, तभी आपको सक्सेस मिलेगी। नहीं तो सिर्फ स्टडी तो बहुत सारे लोग करेंगे, बहुत सारे लोग बहुत सारा पढ़ रहे हैं। आजकल जो स्टडी मटेरियल है वो बहुत ईजीली अवेलेबल है, बुक्स ईजीली अवेलेबल हैं, सारी जगह मिल जाती हैं। लेकिन जो स्टडी का तरीका है, कुछ लोग ट्रिक्स पे के ही पीछे पड़े हुए हैं कि उन्हें हर चीज़ के लिए ही ट्रिक्स चाहिए। कुछ लोग सिर्फ रट रहे हैं, कुछ लोग कुछ समझ, कुछ लोग समझने के लिए इतना टाइम स्पेंड कर देते हैं कि बाकी चीज़ों के लिए उन्हें टाइम नहीं मिल पाता है। तो ये सारी बातें हैं, इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। कोर्स में जब मैं कोर्स में वीडियो बना रहा हूँ तो ये सारी चीज़ें मैं उसमें इन्वॉल्व ज़रूर करूँगा, चाहे ट्रिक्स हो, पिक्चराइजेशन मेथड हो, लॉ ऑफ एसोसिएशन हो, सारी चीज़ें हम करते हुए चलेंगे। कार्ड्स बहुत ज़रूरी हैं बनाने, वो चीज़ें मैं आप लोगों को अगली वीडियोज़ में बहुत डिटेल से समझाऊंगा। यहाँ पर देख लेते हैं कि जैसे अगर आपातकाल बाह्य आक्रमण से, तो देखिए 52 है, तो ये सबसे बड़ा आपातकाल माना जाता है। अगर बाह्य आक्रमण किसी देश पे होता है तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस उस चीज़ को दे सकते हैं हम, तो वो होता है आपका 52 में। फिर आप, आप आएंगे 56 में, अगर राज्य में अगर कहीं पर जो संवैधानिक फेलियर हो जाता है, एडमिनिस्ट्रेशन नहीं हो पाता है राज्य में, स्टेट में किसी में, वहाँ की जो गवर्नमेंट है वो फेल हो जाती है, तो 56 में। तो आप यहाँ पे फोर फोर ऐड करते हुए चलिए, देखिए यहाँ पे आपको प्लस फोर करना है, 56 मिल जाएगा, प्लस फोर करेंगे तो 60 मिल जाएगा। तो इस तरह से पूरे आप लोगों को ये याद हो जाएंगे। यहाँ पर है आपका, फिर आता है आपका वित्तीय, जो कि आपका है 60 में। तो ये है आपका पॉलिटी पढ़ने का तरीका, जो टोटल हम करेंगे। पॉलिटी में बहुत सारी चीज़ें शॉर्टकट के तरीके से हैं, पिक्चराइजेशन मेथड करेंगे और कार्ड से हम बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे। सारी चीज़ें होपफुली आप लोगों को याद हो जाएंगी। तो अगर आप कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो फाइव से पहले आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं और उसके बाद जो कोर्सेज़ की फ़ी है वो थोड़ी सी इंक्रीज हो जाएगी, इसलिए आप लोग अगर एक साथ शुरुआत करेंगे तो हमारे लिए भी बेटर होगा। तो with this we end this video, see you soon there.